अस्सलामुअलैकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब। मैं हूं RozeenaMazhar और आप देख रहे हैं food lover's. आज हम बना रहे हैं dahi phulki. Ramzan की स्पेशल रेसिपी है, अफ्तार रेसिपी है, जो कि आपकी अफ्तारी में चार चांद लगा देगी। तो चलें जी स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो हमें चाहिए
एक प्यारा सा बॉल, उसमें हम डाल देंगे एक कप भर के बेसन का। बेसन को छान के इस्तेमाल करते हैं, सबको पता होगा। साथ ही इसमें जाएंगे कुछ स्पाइसेस, वन टीस्पून नमक, वन टीस्पून जाएगी सुरख मिर्च, वन टीस्पून ही इसमें जाएगी हल्दी
और जाएगा वन टीस्पून सफ़ेद ज़ीरा। और साथ मैंने बहुत ही बारीक चॉप कट किया हुआ एक मीडियम साइज़ का प्याज काटा है जो कि हाफ जाएगा। और साथ ही इसमें जाएंगी थोड़ी सी हरी मिर्चें और इन सबको अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। मिक्स करके इसमें अब थोड़ा थोड़ा सा पानी शामिल करते जाएंगे और इसको मिक्स करते जाएंगे। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो फटाफट से सब्सक्राइब कर दें, लाइक कर दें, बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि आपको हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन मिले। आपने इसको इतनी अच्छी तरह मिक्स करना है कि एक तो लम्स ख़त्म हो जाएं, ठीक है, और दूसरा ये कि ये पानी को एब्जॉर्ब करता जाएगा और फ्लफ़ी होता जाएगा। बस आपने इसको मिक्स करते जाना है ताकि ये देखें इसकी गुठली सारी ख़त्म हो गई है और इसका कलर जो है इसका कलर जो है वो वाइटिंग में आना स्टार्ट हो गया है। और इसको हम पंद्रह मिनट के लिए रेस्ट देंगे ताकि ये मज़ीद फ्लफ़ी हो जाए जो बेसन है और बहुत मज़े की फुल्कियाँ बने। और इस एक साइड पे हम तीन है लहसुन के झवे और साथ ही मैंने तीन जो हैं वो सुरख सूखी हुई मिर्चें, इनको मैंने पानी में डिप कर दिया था दस मिनट पहले। तो इसको पानी से निकालेंगे और अच्छी तरह से इसको हम पीसेंगे, बारीक पीसना है, बारीक पीसेंगे और इसकी तैयार कर लेंगे चटनी।
और एक एक स्टेप को गौर से देखा करें, कुछ भी स्किप ना किया करें ताकि आपको ठीक से रेसिपी का पता चले। तो ये देखिए चटनी हो गई है तैयार। अभी हमें चाहिए दही। दही को अच्छी तरह से फेंट लेना। दही इस टाइम पे जो है वो बहुत ज़्यादा थिक है, इतना थिक दही हमें नहीं चाहिए क्योंकि जब इस तरह के दही में हम फुल्कियाँ डालेंगे तो ये दही बिल्कुल खुश्क हो जाएगा क्योंकि फुल्कियों ने दही को एब्जॉर्ब करना है, ठीक है। इसमें पानी डालेंगे और इसकी कंसिस्टेंसी जो है वो इतनी होनी चाहिए कि ये बिल्कुल लिक्विड ही सा हो, ठीक है। ये दही थिक नहीं होना चाहिए। इतना पानी डालेंगे कि फुल्कियाँ एब्जॉर्ब करने के बाद भी दही बीच में बकाया रहे। और ये जो चटनी हमने तैयार की थी वो इसमें शामिल कर देंगे, अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। दही की कंसिस्टेंसी इस तरह की होनी चाहिए, ये देखिए आपके सामने, इससे गाढ़ा दही नहीं होना चाहिए। तो ये देखिए बिल्कुल इसी तरह का दही हमें चाहिए।
और साथ ही इसमें शामिल कर देंगे वन टीस्पून नमक। तो ये देखिए जी, इस टाइम पे बेसन जो है हमारा हो गया है रेडी और बहुत फ्लफ़ी सा हो गया है। अब इसकी फुल्कियाँ जो हैं वो बहुत ज़बरदस्त और फुली फुली सी बनेंगी। एक बात का आपने ख़ास ख्याल रखना है कि ऑयल जो है जिसमें हम फ्राई करेंगे इनको ऑयल बहुत ज़्यादा हीटेड नहीं होना चाहिए, गर्म नहीं होना चाहिए, ठीक है। मुनासिब सा गर्म हो। ये पहले ही मैंने एक phulki इसमें बनाई थी ताकि मुझे ऑयल के टेम्परेचर का पता चल जाए। तो ये देखिए फुल्कियाँ जो है बिल्कुल थोड़ा थोड़ा सा आपने मिक्सचर इसमें डालना है, छोटे छोटे से पीसेस, ठीक है, ताकि इन्होंने अभी फ्लफ़ी होना है, फूलना है, तो अभी इन्होंने मतलब साइज़ इनका बढ़ना है, तो इसी हिसाब से आप डालें। आपने बहुत ज़्यादा ओवरलोड नहीं करना, जितना फ्राई पैन में मतलब स्पेस है उस हिसाब से आपने फुल्कियाँ इसमें डालनी है, बहुत ज़्यादा ओवर नहीं करना, वरना ये एक दूसरे को देख के डर भी जाती हैं और काम ख़राब हो जाता है। <laughs> तो ये देखिए ये बहुत अच्छे से फ्राई हो रही हैं और देखिए फ़ौरन जैसे ही मैंने इनको ऑयल में डालना शुरू किया था ये तैर के ऊपर आना शुरू हो गई, मतलब स्विम करके ऊपर आ गई फ़ौरन से। इसका मतलब ये है कि बेसन जो है वो हमने बहुत अच्छा रेडी किया है, ठीक है। अगर आपकी phulki जाके नीचे तह में बैठ जाती है ना ऑयल में, तो इट्स मीन के ये परफेक्ट तैयार नहीं हुआ, ठीक है। इसीलिए आप इसको चेक भी कर सकते हैं, पहले ऑयल में थोड़ा सा डाल के देख लें, या फिर एक और भी तरीका है, आप इसको थोड़ा सा पानी लें एक कप में, उसमें आप बेसन थोड़ा सा डाल के पहले ही चेक कर लें। अगर तो वो तैर के ऊपर आ जाता है पानी के ऊपर, इसका मतलब कि परफेक्ट है। अगर वो तह में नीचे चला जाता है, डिप हो जाता है, मिक्स हो जाता है, इट्स मीन के ठीक नहीं बना, ठीक है। तो ये देखें इनका कलर हम डार्क होने तक वेट करेंगे। अभी कलर इसका देखें कितना खूबसूरत आ गया है। अभी हम इसको निकाल लेंगे। इनको आप वन मंथ के लिए स्टोर भी कर सकते हैं। मैंने ज़्यादा बनाई है, मैं स्टोर भी करूँगी, ठीक है, और मैं इस अभी बनाऊँगी भी। तो ये देखें कितनी ज़बरदस्त बन के तैयार हो गई हैं। आपको बार बार खपने की ज़रूरत नहीं है, एक बार ही आप इसको बना के तैयार कर सकते हैं। पूरा माह इस्तेमाल करें। ये देखें बकाया की भी जो phulki हैं वो भी मैं तैयार कर रही हूँ। आप इनको फ्रीज़ कर सकते हैं, जब आपने यूज़ करनी हो तो आप इनको निकाल के जो है नॉर्मल गर्म पानी उसमें आप इसको डाल दें, तो पंद्रह से बीस मिनट रेस्ट देने के बाद आप इसको निकाल लें, स्क्वीज़ करें और फिर यूज़ करें। ये देखिए बकाया की भी phulkiyan जो हैं वो फ़ौरन से तैर के ऊपर आ रही हैं, फ्लफ़ी हो रहा है बेसन जो है। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर दें, लाइक कर दें, बेल आइकन प्रेस कर दें और वीडियोस को अपने प्यारों के साथ लाजमी शेयर किया करें। और ये देखें बकाया की भी phulkiyan हमने इसी तरह से तैयार करके रख लेनी है। एक बात और याद रखिएगा कि जब हम phulkiyan ऑयल में से गरम-गरम निकालेंगे, हमने इनको फ़ौरन पानी में नहीं डालना, वरना ये टूट जाएंगी। हमने इनको पहले ठंडा करना है, ठंडा करने के बाद फिर हम इस फिर हम इसको पानी में डालेंगे। तो बाद ठंडा करने के बाद पानी में डालने का ये फ़ायदा होगा कि ये अंदर तक सॉफ्ट हो जाएंगी। अगर हम गरम गरम को पानी में डालेंगे तो इनकी ऊपर वाली लेयर जो है वो सॉफ्ट हो जाएगी और अंदर से एक गुठली सी बन जाएगी, हार्ड सी हो जाएगी, ठीक है, जो कि अच्छी नहीं लगेगी। तो आप ये एक बार बना के लाजमी ट्राई कीजिएगा, ये आपके दस्तरख्वान की शान को बढ़ा देंगी। हो सकता है कि अम्मी अबू कोई हज़ार रुपया निकाल के आपके हाथ पे भी रख दें। <laughs> इनाम इनाम तो फिर मिलता होता है ना जब कुछ अच्छा बनाएं। तो ये इतनी मज़े की रेसिपी बन के तैयार होती है, आप इसको लाजमी ट्राई कीजिएगा। ये देखिए जी, ये हो गई हैं फुल्कियाँ तैयार। अभी हम इसको तो डाल देंगे पानी में, बकाया की फुल्कियाँ तैयार हो रही हैं। ये पानी है जी, पानी के अंदर मैंने थोड़ा सा पुदीना डाल दिया है, बारीक चॉप कट किया हुआ है, और ये इसका इसके साथ लिंक कोई नहीं है, ठीक है, ये बस वैसे ही मैंने ब्यूटी के लिए डाला है, खूबसूरती के लिए। तो ये फुल्कियाँ जो है मैंने इसमें डाल दी हैं जितनी मुझे चाहिए थी, जितनी मैं अभी के लिए तैयार करूँगी। तो ये देखें, ट्वेंटी मिनट्स रेस्ट देने के बाद अब ये फुल्कियाँ जो हैं इनको अच्छी तरह से आपने स्क्वीज़ करना है और स्टेप बाय स्टेप इनको सबको पानी से निकाल लेना है। अभी जो हमारा दही हमने तैयार करके रखा है उसमें इनको शामिल करना शुरू करेंगे, स्टेप बाय स्टेप एक एक करके इसमें डालते जाएंगे। तो ये देखें, जैसे ही मैं दही में डाल रही हूँ ये फ़ौरन से दही को एब्जॉर्ब करना स्टार्ट कर देंगी और डिप होती जाएंगी दही के अंदर, ख़ुद ब खुद डिप होंगी, ठीक है। और इसके बाद इनको आपने आ, कोशिश करनी है कि फ़ौरन से हिलाते भी जाना है। अगर तो आपको लगे कि बॉल छोटा है या भर गया है, बॉल ये खुला है इसीलिए मुझे ज़रूरत नहीं पड़ी, मैंने एक दफ़ा से ही सारी डाल के उसके बाद ही इनको हिलाया। देखें ये खुद ब खुद डिप हुई हैं, अभी मैंने इनको हिलाया बिल्कुल नहीं है। थोड़ा सा इसके ऊपर मैं पुदीना डालूंगी और इसको भी इसमें मिक्स कर दूंगी साथ ही, क्योंकि पुदीना जो है ये बहुत प्यारा और मज़ेदार सा टेस्ट देता है। ये देखें पुदीना भी मिक्स कर दिया साथ, और ये जो फुल्कियाँ हैं ये भी दही में डिप हो गई हैं। याद रखिएगा कि दही इतना होना चाहिए कि दही नज़र आए, ठीक है। और साथ ही ये पापड़ियाँ, पापड़ियाँ आए हाय आए हाय, ये तो कमाल की कमाल कर देती हैं, इसमें इतना मज़े का टेस्ट देती हैं। जब नरम नरम phulki के साथ जब क्रंची क्रंची सी पापड़ी मुंह में आती है ना, मज़ा आ जाता है भाई, मज़ा आ जाता है। तो ये देखिए कितनी ज़बरदस्त लुक आई है। अभी मेरे मुंह में पानी आ गया, इतना मज़े का बनाया है ना ये। तो अभी मैं खाऊंगी, आपको भी दिखाऊंगी जी, खा के दिखाऊंगी। <laughs> तो ये देखिए जी, अभी डिश आउट करते हैं। ये देखिए कितनी ज़बरदस्त और मज़े की और सॉफ्ट सॉफ्ट सी फुल्कियाँ बन के तैयार हो गई हैं।
अब वीडियो को जल्दी से शेयर कर दें और सब्सक्राइब कर दें और साथ ही लाइक भी कर दें, बेल आइकन भी प्रेस कर दें। तो नेक्स्ट मिलेंगे जी हम बहुत ही प्यारी और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए अपने बहुत ख्याल रखना है, अपनी दुआओं में याद रखना है और देखते जाएं phulki कितनी नरम है, ठीक है, फ़ौरन से टूट रही है, बिल्कुल भी हार्ड नहीं है। तब तक के लिए जी अपना ख्याल रखें, फिर अल्लाह हाफिज़।